नमस्कार प्यारे बच्चों, मेरा नाम नीरज है।
और मेरा नाम है त्विशा। आज इस गणित की कक्षा में आप सभी का हार्दिक वंदन, अभिनंदन और स्वागत।
आज हम कक्षा-2 की गणित की पाठ्यपुस्तक की इकाई 1 पर बातचीत करेंगे, जिसका नाम है
समुद्र किनारे एक दिन।
क्या आपने कभी समुद्र देखा है? समुद्र नहीं तो नदी देखी होगी।
हाँ, मैंने समुद्र का चित्र देखा है।
बच्चों, हो सकता है कि आप में से किसी ने समुद्र या नदी का चित्र किसी पुस्तक में देखा हो या किसी ने अखबार में, कुछ ने तो टीवी में भी देखा होगा और कुछ ने तो समुद्र या नदी की सैर भी की होगी। बच्चों, जब मैं आप जितनी थी तो मैंने भी समुद्र का चित्र ही देखा था। बड़े होने पर मुझे समुद्र की सैर करने का मौका मिला। त्विशा, क्या आप भी चाहते हैं समुद्र की सैर करना?
हाँ, मुझे भी देखना है।
तो आइए चलते हैं समुद्र के किनारे। देखिए, यह समुद्र किनारे का एक चित्र। त्विशा, देखकर बताइए कि आपको यहाँ क्या-क्या दिखाई दे रहा है?
मैंने सबसे पहले देखा खूब सारा पानी और उसमें खड़ी नाव।
यह है समुद्र का किनारा, जहाँ पेड़ भी लगे हैं। ये कौन से पेड़ हैं, पहचाना आपने? इसके फल हरे-हरे पानी से भरे हुए हैं। बोलो, क्या नाम है इस फल का?
उम, नारियल। ये है नारियल के पेड़।
अच्छा, देखो, क्या सभी नारियल पेड़ों पर ही हैं?
नहीं,
तो और कहाँ हैं?
ठेले वाले के पास। उसने नारियल को अपने ठेले पर लटका रखा है।
हम्म, क्या इस चित्र में कहीं और भी नारियल हैं? ढूंढो।
उम, हाँ हाँ, मुझे दो और नारियल दिखे जमीन पर पड़े हुए।
हम्म, चलो देखते हैं कि इस चित्र में कुल कितने नारियल हैं।
आइए पहले पेड़ पर लगे नारियलों को गिनते हैं। हम्म?
एक, दो, तीन, चार, पाँच। पहले पेड़ पर है पाँच नारियल, दूसरे पर भी है पाँच और तीसरे पेड़ पर भी है पाँच नारियल।
हम्म इसके अलावा ठेले पर भी पांच पांच नारियलों के दो थैले हैं। हम्म तो ये हुए पाँच, दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस नारियल। लेकिन क्या हमने सभी नारियल गिन लिए?
अरे नहीं, ज़मीन पर भी तो दो नारियल हैं।
हम्म
पच्चीस और दो हुए सत्ताईस नारियल।
हाँ बिल्कुल सही। बच्चों, आप अपनी पाठ्य पुस्तक में देखेंगे कि इस चित्र के नीचे एक प्रश्न भी दिया गया है, जो कहता है कि चित्र को देखिए और दिखाई गई वस्तुओं को गिनकर लिखिए। सबसे पहले पूछी है नारियलों की संख्या। हमने तो पहले ही पता लगा लिया कि नारियल कुल कितने हैं। इस चित्र में कुल 27 नारियल है। तो हम यहाँ लिखेंगे,
सत्ताईस।
बिल्कुल सही। आइए आगे बढ़ते हैं। अब हमें नावों की संख्या लिखनी है। देखो, नाव भी तीन जगह पर खड़ी दिख रही हैं। एक जगह पर है।
एक, दो, तीन, चार। चार नाव।
हम्म अब अगली जगह पर देखते हैं। अगली जगह पर भी है चार नाव। तो चार में चार जोड़ा तो हुई।
आठ नाव।
बिल्कुल सही। और आठ में चार जोड़े तो बने
बारह।
बारह, मतलब कुल बारह नाव हैं। तो हम इस डिब्बे में लिखेंगे, बिल्कुल सही।
बारह।
अब हमें पता लगानी है बच्चों की संख्या। चलिए गिन कर देखते हैं कि यहाँ कितने बच्चे हैं।
दो बच्चे हैं गुब्बारों के पास।
हम्म
दो बच्चे ठेले के पास खड़े हैं और दो बच्चे नीचे रेत पर बैठे खेल रहे हैं।
बिल्कुल सही। हाँ त्विशा, अब इन्हें गिनकर बताइए।
एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह। इस चित्र में छह बच्चे हैं।
बिल्कुल सही। बच्चों, अब आपकी बारी है। आप संतरों की संख्या पता लगाइए और दी गई जगह में लिखिए।
बच्चों, आपने देखा कि हमने इन वस्तुओं को कैसे गिना? हमने naariyal और नावों को समूह में गिना। naariyal को पांच-पांच के समूह में और नाव को चार के समूह में। हाँ, लेकिन बच्चों की संख्या का पता लगाने के लिए हमने उन्हें एक-एक करके गिना। आपने भी तो संतरों को गिना होगा ना? कैसे गिना? क्या आपने इन्हें एक-एक करके गिना या फिर समूह में गिना? गिनने के दोनों ही तरीके सही हैं। जब वस्तुओं की संख्या अधिक हो और वे समूह में हो तो उन्हें समूह में गिनने से सहूलियत रहती है और गिनने का काम भी जल्दी हो जाता है। आइए अब आगे बढ़ते हैं और चित्र में दिखाई गई दुकानों को देखते हैं। त्विशा, आप इन वस्तुओं को देखिए और रिक्त स्थान भरिए। सीपियों की रिक्त स्थान मालाएं हैं। प्रत्येक mala में दस सीपियां हैं। बच्चों, इस चित्र में आप एक महिला को देख सकते हैं जो कुछ मालाएं बेच रही है। गिनकर बताइए कि उसकी चादर पर कितनी मालाएं हैं।
एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस। दस मालाएँ।
बिल्कुल ठीक। अब देखिए, इसमें बात की गई है गुब्बारों की। गुब्बारे किस किस रंग के हैं?
गुब्बारे का रंग है लाल, पीला, हरा और नीला।
हम्म, अगर ध्यान से देखें तो इन चार रंग के गुब्बारों के समूह बने हुए हैं। आइए देखते हैं कि कितने समूह हैं।
एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह। गुब्बारों के छह समूह हैं।
हम्म, प्रत्येक समूह में चार गुब्बारे हैं, लाल, पीला, हरा और नीला, एवं डैश गुब्बारे शेष हैं। दो गुब्बारे शेष हैं क्योंकि वे गुब्बारे एक बच्चे के हाथ में हैं। इसी तरह आप हल कीजिए। केलों के डैश गुच्छे हैं। प्रत्येक गुच्छे में डैश केले हैं एवं डैश केले शेष हैं। बच्चों, एक छोटी सी लड़की जो शायद समुद्र किनारे गई थी, वहां से कुछ शंख और सीपियां लाई है। उस लड़की का नाम है सुरभि। सुरभि ने कुछ शंख सीपियां गिनी। वह कंगन और mala बनाने में अपनी माँ की सहायता करना चाहती है। उसने पहले कुछ कंगन बनाए। देखिए उसके बनाए हुए कंगन।
त्विशा, आप बताइए कि सुरभि ने कितने कंगन बनाए?
एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस। सुबह ने शंख सीपियों के दस कंगन बनाए।
हम्म तो प्रत्येक कंगन में कितनी शंख सीपियां हैं?
एक, दो, तीन, चार, पाँच।
प्रत्येक कंगन में पांच शंख सीपियां हैं, है ना?
हाँ।
उसकी माँ ने शंख सीपियों की मालाएं भी बनाई हैं। देखो कितनी मालाएं हैं।
उसकी माँ ने पाँच मालाएँ बनाई हैं।
बिल्कुल सही। और प्रत्येक mala में कितनी शंख सीपियां हैं?
प्रत्येक mala में दस शंख सीपियाँ हैं।
हाँ, शंख सीपियां शंख सीपियां बोल बोल कर जीभ ही थक गई। क्या आपके साथ भी कभी ऐसा हुआ है कि कुछ बार बार बोलते हुए आपकी जीभ लड़खड़ा जाती है?
हाँ।
अच्छा, तो जरा ये बोलकर दिखाइए। समुद्र किनारे किराने की दुकान, किनारा किराना किराना किनारा। इसे बोलिए।
समुद्र किनारे किराने की दुकान, किनारा किराना किराना किनारा।
अरे वाह! बच्चों, आप भी इसे बोलिए एवं अपने मित्रों से भी बुलवाइए। आप बोलते हुए अपना स्कोर भी रख सकते हैं कि आपने कितनी बार पूरा पूरा सही बोला। कुछ इस तरह। समुद्र किनारे किराने की दुकान, किनारा किराना किराना किनारा। समुद्र किनारे किराने की दुकान, किनारा किराना किराना किनारा, समुद्र किरान। बच्चों, इसी तरह आपसे गलती होगी तो आप ये गिनिए कि आपने कितनी बार बिल्कुल सही बोला। अब आप इसे बोलकर देखिए।
समुद्र किनारे किराने की दुकान, किनारा किराना किनारा किराना।
हम्म, मुझे लगता है कि अभी आपको अभ्यास की और ज़रूरत है। चलो बच्चों, हम अभ्यास करते हैं और अगले भाग में आपसे फिर मिलते हैं।
बाय।
बाय।